पाकिस्तान एक बार फिर अपने होम ग्राउंड के ऊपर बुरी तरह से एक्सपोज हो चुका है। नजर आ गया कि पाकिस्तान दूसरा टेस्ट मैच भी इतनी ही बुरी तरह से हारेगा जितना पहला टेस्ट मैच हारा था वर्सेस इंग्लैंड। आज दूसरा टेस्ट मैच था जी, पाकिस्तान ने 366 रन्स का टारगेट दिया इंग्लैंड को। तो मुझे कल से यही लग रहा था जी जो विकेट है वो स्लो है, लेकिन आज सुबह जो पिच है वो बिल्कुल ही बदल गई और फास्ट बॉलर्स भी विकेट लेने लग गए और पाकिस्तान ने 366 रन्स बनाए और all OUT हो गया। ये टारगेट इतना भी नहीं होना था अगर आमिर जमाल और नुमान अली की पार्टनरशिप ना लगती, उन्होंने पार्टनरशिप लगाई तो ये 50-60 रन ज़्यादा हुए, नहीं तो 300 के पास 310-15 पाकिस्तान all OUT था। पाकिस्तान ने 366 रन बनाए हैं फर्स्ट इनिंग के अंदर। ठीक है जी, यहाँ तक तो सब कुछ ठीक नज़र आ रहा था जी, क्योंकि इतना कोई घटिया टारगेट नहीं है, एक अच्छा टारगेट भी नहीं कहेंगे, दरमियाना टारगेट है, ना इतना अच्छा है ना इतना बुरा है। लेकिन क्या सामने आया, इंग्लैंड ने आते साथ ही अभी एक सेशन भी नहीं खेला। पाकिस्तान ने जो सारे रन्स बनाए हैं बनाए हैं तकरीबन चार से ज़्यादा सेशंस में, चार सेशन और थोड़ा सा एक और सेशन यूज़ किया तो ये रन्स बनाए हैं 366। तो इससे यही नज़र आ रहा था जी कि रन्स जो हैं यहाँ पर तेज़ी से नहीं मारे जा सकते, पिच ऐसी बनी है जी वैसी बनी है, स्पिनर्स काम करेंगे। लेकिन जो बात सामने आई है, इंग्लैंड ने एक सेशन भी नहीं खेला और 88 रन्स बना लिए एक विकेट के नुकसान पर। अभी सेकंड सेशन का एंड हुआ है तो इंग्लैंड का 88 रन्स का स्कोर है और एक विकेट गवा चुका है इंग्लैंड। अभी बेन डकेट की बात करें तो 60 बॉलों पर उन्होंने 53 रन्स बना लिए हैं। आप देखें ये बहुत अच्छे रन्स हैं टेस्ट के लिहाज से। बाकी ओली पोप उनका साथ दे रहे हैं। आप ये देखें इंग्लैंड ने एक सेशन भी यूज़ नहीं किया और 88 रन्स बना लिए हैं, उसके लिए 366 रन्स तो कुछ भी नहीं है। वही होने जा रहा है जो लास्ट टाइम हुआ था। इंग्लैंड ने एक इनिंग्स के अंदर ही इतने रन्स मार दिए थे पाकिस्तान को कि दो इनिंग्स लगाकर भी पाकिस्तान वो कंप्लीट नहीं कर सका था। आप लोग देखें, मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ, देखें अभी हैरी ब्रोक पड़ा हुआ है जिसने पिछली बार ट्रिपल सेंचुरी मारी थी, ठीक है, फिर जो रूट है जिसने डबल सेंचुरी मारी थी पिछले मैच में पाकिस्तान को। तो अभी जब वो लोग आएंगे तब टारगेट कहाँ तक पहुंचेगा। अभी इंग्लैंड के पास आखिरी सेशन बचा है दूसरे दिन में, इंग्लैंड क्या करेगा, इंग्लैंड अच्छा खासा धो डालेगा आखिरी सेशन में। मुझे तो लग रहा है इंग्लैंड आज ही 250-300 करके जाता हुआ दिखाई दे रहा है। बाकी देखते हैं क्या होता है आखिरी सेशन के अंदर। इंग्लैंड तो बहुत तेज़ी से खेल रहा है जी, वो जो स्पिनर्स विकेट ले रहे थे वो वाली बात भी अब मुझे नज़र नहीं आ रही, क्योंकि पाकिस्तान ने तो छः तकरीबन स्पिनर ऐड किए हैं, वह एक पेसर है पाकिस्तान के पास। अगर अब ये फास्ट बॉलर की पिच बन गई एंड पर, जो होता है पाकिस्तान बनाता कुछ है बनता कुछ है, तो पाकिस्तान तो मारा जाएगा। एक आमिर जमाल है, ठीक है, वो भी मुझे लग रहा है जी उसको भी इंजरी हो जानी है, उसको भी क्रैम्प्स पड़े हैं। अब आप लोग यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि पाकिस्तान तो फिर मैं कहता हूँ पहले से भी ज़्यादा बुरी तरह से हारने जा रहे हैं मैच। बाकी देखते हैं क्या होता है लास्ट सेशन के अंदर। दुआ तो ये है कि पाकिस्तान अपनी हरकतें सुधार ले। अगर ऐसा नहीं होता, जो मैंने बातें की हैं, इंग्लैंड वैसा वैसा कर जाता है तो पाकिस्तान को टेस्ट cricket अपने होम ग्राउंड के ऊपर कम अज़ कम खेलनी छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि डिज़र्व नहीं करते कि cricket आगे खेलने जितनी ये गंदी cricket खेल रहे हैं अपने होम ग्राउंड के ऊपर। बाकी देखते हैं क्या होता है। cricket से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ होगी तो लाजमी तौर पर शेयर कर दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना।